हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए differential geometry का नेक्स्ट लेक्चर लेके आया हूं। आज मैं Curvature यानी कापा का डेरिवेशन बताऊंगा और Torsion का भी डेरिवेशन बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं कप्पा का डेरिवेशन बताऊंगा, आर डैश और आर डॉट दोनों से बताऊंगा। देखिए, ये प्रूफ करके दिखाऊंगा मैं कि kappa equal to R dash cross R double dash kappa के बराबर होता है और यही बराबर होता है R dot cross R double dot का मॉड अपॉन आर डॉट के मॉड का क्यू। ये दोनों प्रूफ करके दिखाऊंगा पहले, फिर Torsion प्रूफ करूंगा। इसका मतलब आज की वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ये प्रूफ करने के लिए अक्सर आते रहते हैं और इन पर बेस्ड भी क्वेश्चन होंगे। इससे अगले लेक्चर में मैं आपको लगातार तीन चार लेक्चर क्वेश्चन के दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसे प्रूफ करने से पहले दो बात ध्यान रखेंगे। एक तो ये बात ध्यान रखेंगे, यही मैं बता देता हूं कि आर डैश जो होता है वो D R upon D S होता है और आर डॉट जो होता है वो D R upon D T होता है। ये दो बात आपको ध्यान रखनी है। दूसरी बात, यहां पर ये जब हमने प्लेन बनाया था तो ये टेंजेंट प्लेन था टी कैप, ये प्रिंसिपल नॉर्मल एन कैप और ये बाई नॉर्मल बी कैप। ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं और ये यूनिट वेक्टर कहलाते हैं, इनका मान वन होता है। ये बातें ध्यान रखेंगे तो इसे प्रूफ करने में बहुत आसानी रहेगी। एक बात यहां ध्यान रखेंगे, ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। यदि आप यहां टी क्रॉस एन निकालेंगे, ऐसे चलेंगे तो इसका मान बी आएगा। यदि आप एन क्रॉस बी निकालेंगे, मैं कैप लगा रहा हूं, नहीं भी लगाऊं तो आप लगा लेना। अगर आप बी क्रॉस टी निकालेंगे तो ये एन आएगा, ये ध्यान रखेंगे। दूसरी बात, ये सब यूनिट वेक्टर हैं, जैसे टी कैप, तो इसका मान क्या होता है वन, ये भी आप ध्यान रखेंगे। एक और ध्यान रखेंगे, वो मैं यहां बताऊंगा प्रूफ में जहां भी आएगा रफ बना के। तो चलिए सबसे पहले मुझे ये प्रूफ करना है R dash cross R double dash kappa के बराबर होता है। तो आर डैश क्या होता है, सबसे पहले आर डैश को हम लिखते हैं D R over D S, यानी मैं लिख रहा हूं आर डैश, और आर डैश किसके बराबर होता है टी के। ये आप ध्यान रखेंगे, मैं बता चुका हूं पहले, D R over D S क्या होता है टी के बराबर, टी कैप के बराबर। अगर मैं इसका डबल डिफरेंशियल करूं तो यहां हो जाएगा टी कैप का डैश, और टी कैप का डैश किसके बराबर होता है ये भी मैं बता चुका हूं, कप्पा एन के। तो मैं यहां लिखे देता हूं टी डैश, यहां कैप में कहीं कैप भूल जाता हूं तो आप लिख लेना, ठीक है। और ये टी डैश होता है कप्पा एन, इसका मतलब आर डबल डैश हो गया कप्पा एन। अब मुझे इन दोनों का क्रॉस करना है, यही तो निकालना है। तो चलिए मैं यहां लिखे देता हूं, यही लेते मिटा देंगे फिर, R dash cross R double dash, R dash की जगह पर टी हो गया, क्रॉस आर डबल डैश की जगह पे कप्पा एन हो गया। यहां ये एन कैप है, ये ध्यान रखना, यहां टी और बी और एन यही वाले चलेंगे, क्लियर। ये के यहां एक स्केलर है यानी कांस्टेंट, इसे तो मैं बाहर निकाल सकता हूं ऐसे, कप्पा बाहर निकल आया, टी क्रॉस एन बचा, और ये R dash cross R double dash.
दोनों ओर का मोड ले दो क्योंकि ये लाना है मुझे। तो R dash cross R double dash का मोड, यहां कप्पा का मोड और यहां टी क्रॉस एन का मोड। अब टी क्रॉस एन ये लिख दिया मैंने, क्या होता है, बी होता है। तो यहां कप्पा ये तो पॉजिटिव है, मोड के अंदर अगर पॉजिटिव हो तो जो कि तो बाहर निकल आता है, और ये हो गया बी कैप। मैं यहां लिखूंगा T cross N equal to क्या होता है, बी। ये यूनिट वेक्टर होते हैं ऐसे, तो इसका मान क्या होगा, एक होगा। तो यहां kappa dot one, since B cap की वैल्यू भी क्या होगी, वन, क्योंकि यूनिट वेक्टर है। इसका मतलब R dash cross R double dash हमारा मोड लगा दें तो ये आ गया कप्पा। यही आपको प्रूफ करना था। यहां तक कोई परेशानी? अब हमको यह प्रूफ करना है, इसको देखिए, इसे प्रूफ करने के लिए हमें क्या चाहिए, आर डॉट। सबसे पहले एक बात बताइए, ये मैं बताना चाहता था, ये आर डैश है और इसे आप कह रहे हैं D R upon D S, यही तो बताया था मैंने, कोई परेशानी? अब एक बात बताइए, यहां मैं डी टी की डिवाइड कर दूं और यहां भी डी टी की डिवाइड कर दूं तो कोई परेशानी? कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। इस वाले को, ऊपर वाले को हम आर डॉट कहते हैं और नीचे वाले को एस डॉट हो गया। डी एस ओवर डी टी यानी S dot, D R over D T यानी आर डॉट। हमें तो आर डॉट की वैल्यू चाहिए, तो एस डॉट इसमें मल्टीप्लाई में हो गया R dash into S dot. लिख सकते हैं, कोई शक? इसी में हम आगे बढ़ाते हैं। चलिए, R dot R dash, R dash को हम टी कहते हैं, क्या कहते हैं, T cap into S dot, और दोनों ओर का मोड लिख दीजिए। मैं यहां लिखे देता हूं आर डैश बराबर क्या होता है, टी कैप। इसे आप खोलेंगे, एस डॉट ये इसके अलावा ये बाहर अलग निकाल लो और टी कैप को अलग कर लीजिए। इसका मान फिर वन हो गया, यहां लिखा है ना बी कैप, ऐसे ही टी कैप की वैल्यू क्या होती है, वन। तो यहां सिर्फ रह गया एस डॉट का क्यू और यहां आर डॉट, यहां एस डॉट हो गया और यहां आर डॉट। इसकी मुझे जरूरत पड़ेगी इसकी जगह पर, इसलिए मैंने निकाल दिया। हमारे पास सिर्फ हमें आर डॉट मिला, दोबारा यहां से ले लेता हूं। नाउ हमें आर डॉट मिला क्या, आर डैश एस डॉट, लेकिन अभी तो मुझे आर डबल डॉट चाहिए। निकालो, मजा आ रहा है ना, हर पॉइंट समझ में आ रहा है। आइए, आर डबल डॉट का मतलब है इसका टी के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल समझना यहां, तो इसकी तो मल्टीप्लाई और इसका डिफरेंशियल टी के रेस्पेक्ट ऐसे हो जाएगा, प्लस इसकी मल्टीप्लाई इसका नहीं होगा क्योंकि ये D R over D S है, तो मैं ऐसे लिखे देता हूं डी अपॉन डी टी और आर डैश। अभी मैंने इसका किया नहीं है क्योंकि होगा ही नहीं, अब मैं करके दिखाऊंगा। तो R double dot equal R dash S double dot plus S dot, इसे मैं लिख सकता हूं D upon D S R dash into D S upon D T, ऐसे लिख सकता हूं, कोई परेशानी? चलिए दोबारा लिख लीजिए, R double dot R dash S double dot plus S dot, यहां इंटू है, ये गलती हो गई, अब इसका डिफरेंशियल देखो, ये एस डॉट हो गया, एस डॉट ये रहा, तो ये तो मैं स्क्वायर कर ही देता हूं। इसका एक बार और डिफरेंशियल करते तो क्या लिख देते, आर डबल डैश। भाई इसका एक बार और हो रहा है ना, आर डैश का मतलब क्या है, D R over D S. एक बार और करेंगे तो आर डबल डैश हो गया या D square R upon D S square हो गया। तो यहां तक शायद आपको कोई परेशानी नहीं हुई होगी। अब हमें इन दोनों का क्रॉस करना है, क्लियर। आइए आइए यहां करते हैं cross, R dot cross R double dot. Mod तो मैं बाद में लगा दूंगा। आर डॉट मेरे पास ये रहा, मैं ऐसे लिख दूं, नंबर डाल दूं फर्स्ट और सेकंड से, बाय फर्स्ट एंड सेकंड। तो आर डॉट की वैल्यू हमारे पास ये रही R dash S dot cross, double dot की ये रही R dash S double dot plus S dot का स्क्वायर आर डबल डैश। चलिए करते हैं क्रॉस। देखिए ये S dot S double dot ये तो स्केलर है, इनकी तो मल्टीप्लाई होगी, और ये वेक्टर है आर डैश और आर डबल डैश, ये वेक्टर है। आप यहां वेक्टर का साइन भी लगा सकते हैं, पर मैंने नहीं लगाया और आप भी न लगाए तो गलत नहीं होगा, ठीक है। तो ये दो मल्टीप्लाई में आ गए ऐसे S dot S double dot, और इसकी इसके साथ क्रॉस हो गई ऐसे, प्लस इसकी डॉट होगी इसके साथ, तो ये एस डॉट का क्यू और आर डैश की इसके साथ क्रॉस होगी ऐसे। आपको ये पता है ये जीरो हो गया, I dot I, I cross I या जे क्रॉस जे या के क्रॉस के, और यहां आप पढ़ रहे हैं टी बी में, यहां टी क्रॉस टी या एन क्रॉस एन या बी क्रॉस बी, ये वाले इन पे कैप लगे हुए हैं, आप लगा लेना, इन सब का मान जीरो, तो इसका मान जीरो हो गया। सिर्फ और सिर्फ बचा, यहां से बढ़ाते हैं आगे, ये क्या लेके चल रहे थे हम, R dot cross R double dot, this is zero, सिर्फ बचा एस डॉट का क्यू और R dash cross R double dash. अब इंतजार किस बात का, दोनों ओर का मोड लगा देते हैं, लगा दे। चलिए यहां मोड लगा दीजिए, तो इधर भी मोड लगाएंगे और इधर भी मोड लगाएंगे। इसकी वैल्यू आपने प्रूफ कर दी, इसे बोलते हैं कप्पा, यहां क्यू रह गया, तो यहां पर R dot cross R double dot, इसकी जगह पे देखिए मैंने कहा था ना मुझे जरूरत पड़ेगी, एस डॉट की जगह पे आर डॉट लिख सकते हैं, आर डॉट का क्यू, और ये हो गया आपका कप्पा। अब मैं यहां लिखे देता हूं, शायद नीचे न दिखाई दे, तो कप्पा इक्वल क्या होगा, ये अपॉन में चला जाएगा, R dot cross R double dot upon R dot का क्यू मोड में। तो मैंने यहां कप्पा ये भी प्रूफ करके दिखाया और ये भी प्रूफ करके दिखाया। यहां तक आपको कितना मजा आया पढ़ने में, हर पॉइंट समझ में आया, तो प्लीज लाइक कर दीजिए। लाइक करने में कोई समय नष्ट नहीं हो रहा और ना ही कोई पैसा खर्च हो रहा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हमारी वीडियो अच्छी है, ठीक है। और हाँ, अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना, और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं वो भी कमेंट किया करो, ठीक है। तो चलिए अब बताते हैं, हमने कप्पा बता दिया, अब आपको Torsion बताते हैं, Torsion आखिर क्या होता है, ठीक है।
चलिए तो अब मैं आपको Torsion बता रहा हूं। Torsion का डेरिवेशन डैश में भी बताऊंगा और डॉट में भी बताऊंगा। Torsion होता क्या है, ये टाउ बोलते हैं इसे Torsion को, और ये R dash R double dash R triple dash upon R dash cross R double dash के मॉड का स्क्वायर, और ये डॉट में होता है R dot R double dot R triple dot upon R dot R double dot के मॉड का स्क्वायर। तो सबसे पहले मैं डैश प्रूफ करूंगा, फिर डॉट वाला बताऊंगा, ठीक है। चलिए, हम ये जानते हैं आर डैश यानी D R over D S T होता है, इसे हम कैप लिख सकते हैं, क्लियर। और इसको मैं ऐसे अगर लिख दूं तो आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। T cap plus zero N cap plus zero B cap, जरूरत पड़ेगी इसलिए लिख दिया है, बाकी टी है कि दोनों क्या है, जीरो है, क्लियर। आइए अगर मैं डबल डैश करता हूं तो इसका एक बार डिफरेंशियल हो जाएगा, ये टी कैप का डैश, और टी डैश हम बता चुके हैं क्या होता है, कप्पा एन, यहां लिखे देता हूं टी डैश का कैप बराबर कप्पा एन होता है, तो मैं इसे लिख सकता हूं R double dash kappa N, ऐसे लिख सकता हूं। अब इसे भी मैं ऐसे कैसे बना हूं, R double dash equal to zero T cap plus kappa N cap plus zero B cap. यहां मैंने केवल कप्पा एन कैप था, यहां जीरो लगा दिया, यहां जीरो, ये सेम बना रहा हूं क्योंकि मैं इसका आंसर एक वॉल्यूम के अकॉर्डिंग समझाऊंगा आपको, ठीक है। आइए अब निकालते हैं आर ट्रिपल डैश एस, इसका मतलब इसका फिर डिफरेंशियल, कप्पा की मल्टीप्लाई इसका डिफरेंशियल ऐसे D N cap upon D S plus के के का डिफरेंशियल के डैश और एन कैप की मल्टीप्लाई। अब D N upon D S इसका भी हम जानते हैं, हमने प्रूफ कराए हैं ये सब। तो इसकी वैल्यू क्या होती है कप्पा, और इसकी वैल्यू होती है tau B cap minus kappa T cap plus K dash N cap, ये इसकी वैल्यू होती है, ये मैंने लगा दी। मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो kappa tau B cap minus kappa square T cap plus K dash N cap R triple dash. इसे एक काम करते हैं, ऐसे लिख देते हैं, पहले टी का ले लीजिए तो माइनस के kappa square T cap, N का ले लीजिए कप्पा डैश एन कैप, और लास्ट में बी का कप्पा टाउ बी कैप। हमारे पास आर डैश मिल गया, आर डबल डैश मिल गया, आर ट्रिपल डैश। अब इसे हम एक जगह लिखें तो मैट्रिक्स से सॉल्व कर सकते हैं, जैसे आपने ट्वेल्थ में पढ़ा हो वेक्टर, तो मैं यहां लिख रहा हूं R dash R double dash R triple dash. इसे मैं मैट्रिक्स से बना सकता हूं। यहां टी का कॉफिशिएंट कितना है वन, एन का कॉफिशिएंट जीरो और बी का कॉफिशिएंट जीरो, फिर दूसरे में टी का कॉफिशिएंट जीरो, एन का कॉफिशिएंट कप्पा और बी का कॉफिशिएंट जीरो, फिर नीचे टी का coefficient minus kappa square, N का कॉफिशिएंट कप्पा डैश और बी का कॉफिशिएंट कप्पा टाउ। और बाहर ये जो कॉफिशिएंट लिए थे किसका लिया था, टी का, एन का और बी कैप का, ये यहां बाहर मैंने कॉमन ले लिए। इनका मान एक होता है, कैसे, पहले इसी को दिखा रहा हूं। इसे मैं लिख सकता हूं T dot N cap cross B cap, और टी कैप डॉट ये आता है टी कॉप, और ये होते हैं यूनिट वेक्टर, तो टी डॉट टी क्या हो गया वन। तो इधर का हिस्सा वन हो गया, सिर्फ ये बचा। इसको हमें खोलना है, जैसे ट्वेल्थ में मैट्रिक्स खोला हो तो वन से खुलेगा केवल, इसकी मल्टीप्लाई इसमें कप्पा स्क्वायर टाउ, बाकी सब जीरो। ये आ गया R dash R double dash R triple dash. अब मैं कप्पा आपको अभी प्रूफ कर चुका हूं, कप्पा क्या होता है, तो आप पहले टाउ की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो टाउ इक्वल हो गया R dash R double dash R triple dash upon kappa का स्क्वायर। कप्पा स्क्वायर की वैल्यू लगा दीजिए तो आंसर आ जाता है R dash R double dash R triple dash, और इसकी वैल्यू होती है R dash cross R double dash का मोड स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए। यही हमारा प्रूफ था। तो एक एक पॉइंट आपकी समझ में आया होगा, कोई बड़ी बात नहीं, कोई टिपिकल नहीं। अगर पढ़ने में अच्छी लग रही हो, वीडियो पढ़ने में मजा आ रहा हो, तो प्लीज अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें। जैसे आप मुझसे जुड़े हुए हैं, मैं चाहता हूं आपके दोस्त भी मुझसे जुड़ें, ठीक है। और यही मेरी गुरु दक्षिणा है। अगर आपने एक फ्रेंड को भी मेरी वीडियो शेयर कर दी तो मैं समझूंगा आपने मुझे दक्षिणा दे दी। चलिए तो अब डॉट वाले को और काम खत्म कर लेते हैं, इसे और सॉल्व करते हैं। ये देखिए, अभी मैंने बताया था आर डैश होता है D R upon D S, इतना तो आप जानते हैं। अगर यहां डी टी कर दूं और यहां पर भी डी टी कर दूं तो कोई परेशानी, तो ये बन गया, अभी पहले ही पढ़ाया है R dot upon S dot. इसका मतलब आर डॉट की वैल्यू हो गई आर डैश एस डॉट, अर्थात मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूं R dash S dot plus zero R double dash plus zero R triple dash, ऐसे भी मैं लिख सकता हूं, जरूरत पड़ेगी। क्लियर। यहां मैंने चलो डाल लिया नंबर वन। वैसे आर डॉट की वैल्यू ये है, अभी निकाली थी और दोबारा समझ लो। अब मुझे निकालना है आर डबल डॉट टी के रेस्पेक्ट, इसका तो गुणा करेंगे और यहां का डिफरेंशियल तो हो जाएगा, डबल डॉट बन जाएगा, प्लस इसकी मल्टीप्लाई, इसका डिफरेंशियल नहीं हो सकता तो ऐसे लिख देते हैं, और आर डैश क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि ये D R over D S है, तो टी के रेस्पेक्ट कैसे बन जाएगा, तो R dash S double dot plus S dot, और इसका हम लिख सकते हैं D upon D S, आर डैश और D S upon D T. तो यहां बन गया R dash S double dot plus S dot, और एस डॉट ये रहा, एस डॉट का स्क्वायर, और इसका एक बार डिफरेंशियल क्या बन गया, डबल डैश। अब मैं डायरेक्ट कर दूंगा इसका, जैसे कि इसका डबल डैश और एस डॉट का स्क्वायर आगे, समझ गए। तो ये आ गया आपका आर डबल डॉट। इसी में मैं आगे बढ़ाई देता हूं जीरो आर ट्रिपल डैश, जरूरत पड़ेगी, आप चिंता मत करो, सब बढ़िया होगा। जीरो लगाने से क्या फायदा, आगे सुविधा मिल जाएगी। एक बार और चाहिए क्योंकि तीन बार कह रहा है। तो चलिए यहां ट्रिपल डॉट करते हैं। अब देखिए इसकी तो मल्टीप्लाई, इसका हो गया फिर डिफरेंशियल तो ट्रिपल डॉट। अब इसकी मल्टीप्लाई, इसका मैं डायरेक्ट कर रहा हूं double dash into S dot, गेरो double dash into S dot. अब इस पे आ जाइए, आर डैश डबल डैश की मल्टीप्लाई इसका two S dot, S dot को S double dot plus S dot के स्क्वायर की मल्टीप्लाई करूं तो इसका होगा ट्रिपल डैश और एस डॉट और आ जाएगा, जैसे यहां आएगा एस डॉट एक और आ जाएगा। आइए तो आर ट्रिपल डॉट इक्वल हो गया R dash S triple dot. देखिए ये और ये सेम है तो टू और one three, S dot S double dot R double dash, और ये कितना हो गया यहां एस डॉट की power three R triple dash. इसे मैं नंबर थ्री बनाई देता हूं, यहां तक शायद कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आइए अब ये लेके चलते हैं, इसे मैं लेके चल रहा हूं R dot R double dot R triple dot. फिर वही कहानी है, आर डॉट में डैश डबल डैश के कॉफिशिएंट एक मैट्रिक्स के लेवल से, कैसे, आर डैश का कितना है कॉफिशिएंट एस डॉट, इन दोनों के जीरो जीरो। इस इक्वेशन में आओ, इसका क्या है एस डबल डॉट और इसका कॉफिशिएंट एस डॉट का स्क्वायर और इसका कॉफिशिएंट जीरो। यहां आइए इधर एस ट्रिपल डॉट, यहां आइए three S dot S double dot और इसका होगा एस डॉट का क्यू, और बाहर आएंगे आपके R dash R double dash R triple dash. यहां तक कोई परेशानी? चलिए इसको सॉल्व करेंगे आप तो एस डॉट इससे और इससे इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो एस डॉट की पावर फाइव, इसमें करेंगे जीरो, आगे सब जीरो हो जाएंगे और इसकी वैल्यू ही लगा दो। यहां से इसकी वैल्यू हो गई टाउ, देखो इनटू में, और R dash cross R double dash का स्क्वायर। तो, तो ये हो गया एस डॉट का सिक्स और ये टाउ और ये हो गया kappa square. Since R dash cross R double dash का मोड क्या होता है कप्पा, अभी प्रूफ किया था। इसका मतलब यहां R dot R double dot R triple dot equal, हमें तो टाउ की वैल्यू चाहिए, तो ये होती है R dot R double dot R triple dot.
अपॉन एस डॉट का मॉड की सिक्स और कप्पा स्क्वायर। अब कप्पा की वैल्यू क्या होती है डॉट में, कप्पा इक्वल होता है R dot cross R double dot का मॉड अपॉन आर डॉट के मॉड का क्यूब। और अभी मैंने बताया था आपको आर डॉट का मॉड एस डॉट का मॉड बनता है, अभी सॉल्व करके दिखाया था यहां पर पहले क्वेश्चन में। अगर मैं स्क्वायर कर दूं यहां पर तो ये R dot cross R double dot के क्रॉस का ये और ये हो जाएगा सिक्स, आर डॉट के मॉड का सिक्स, दोनों ओर का वर्ग यहां रख दीजिए। तो tau equal R dot R double dot R triple dot, इसको तो मैं ऐसे लिख सकता हूं आर डॉट के मॉड का सिक्स, ये पॉजिटिव है तो पॉजिटिव पे मॉड लगा सकते हैं और हटा भी सकते हैं। और कप्पा का स्क्वायर आ गया R dot cross R double dot के मॉड का स्क्वायर अपॉन आर डॉट के मॉड का सिक्स, ये कट गया। इसका मतलब टाउ इक्वल आया R dot R double dot R triple dot upon R dot cross R double dot के मॉड का स्क्वायर। तो ये भी आपका प्रूफ हो गया। अब मैं आपको क्वेश्चन लेके आऊंगा मस्त मस्त, जो हर साल एग्जाम में आते हैं, मैं उन्हीं क्वेश्चनों को कराता हूं। सारी वीडियो मेरी इंपॉर्टेंट है और अदर्स इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, मैं सारे करा रहा हूं, कोई छोड़ ही नहीं रहा, तो सब करने हैं आपको, ठीक है।